तो जैसा कि हमारा पहला क्वेश्चन है, the difference between two number is twenty six and one number is three times the other number, find them. कहने का मतलब हुआ दो ठो नंबर का जो डिफरेंस दिया हुआ है, दो ठो नंबर का जो डिफरेंस है वो हमारा ट्वेंटी सिक्स है और उनमें से एक नंबर जो है वो दूसरे का थ्री टाइम्स है और हमको फाइंड करना है उन नंबर को। तो इक्वेशन बनाने के लिए सबसे पहले हम एक चीज़ जानते हैं कि जो चीज़ हमको फाइंड करना होते हैं, यहाँ पे हमको नंबर फाइंड करना है तो नंबर लेट करेंगे, किसी का एज फाइंड करना होगा तो एज लेट करेंगे, डिजिट फाइंड करना होगा तो डिजिट फाइंड लेट करेंगे। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो हमको फाइंड करना होता है हम उसी चीज़ को लेट किया करते हैं, उसी चीज़ को मान लिया करते हैं। तो हमको फाइंड करना है नंबर, तो सबसे पहले हम नंबर को लेट करेंगे। लेट करते हैं हम लोग, लेट द, सिंस यहाँ पे दो ठो नंबर का बात किया जा रहा है तो हम लोग फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर मानेंगे। Let the first number be x, हम लोगों ने मान लिया कि हमारा जो पहला नंबर है वो एक्स है, and the second number is Y. हम लोगों ने एक नंबर एक्स माना, दूसरा नंबर वाई माना। फिर से अगर क्वेश्चन पे आए तो क्वेश्चन में हमारा डिफरेंस दिया हुआ है, क्वेश्चन में डिफरेंस दिया हुआ है। डिफरेंस का मतलब हुआ कि हम एक नंबर में से दूसरे नंबर को सब्ट्रैक्ट किए होंगे। तो एक बात हम लोग जानते हैं कि हम लोग जो सब्ट्रैक्ट करते हैं वो हमेशा बड़ा में से छोटा करते हैं। तो इन्हीं दो नंबर में से कोई एक बड़ा रहा होगा और कोई एक नंबर छोटा रहा होगा। तो हमारे ऊपर है कि हम एक्स को बड़ा मानते हैं कि वाई को बड़ा मानते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने एक और लेट करेंगे and also, also let, also हमने लेट किया कि x is greater than Y. हम लोगों ने ये भी मान लिया कि एक्स जो होगा वो बड़ा होगा वाई से। तब हमारे क्वेश्चन पे ऊपर अब हम आते हैं बनाने के लिए। तो सबसे पहला केस है हमारा, इसमें दो केस है। सबसे पहला केस है हमारा कि इनका जो डिफरेंस है वो हमारा 26 दिया हुआ है। अब डिफरेंस का मतलब हुआ कि हम एक नंबर में से दूसरे नंबर को घटाए होंगे, तो हम लोगों ने एक्स में से वाई को घटाया, तो जो किसके इक्वल होगा 26 के। हम लोगों ने एक्स में से ही वाई को क्यों घटाया, वाई में से एक्स को क्यों नहीं घटाया? क्योंकि हम लोगों ने पहले ही मान लिया है कि हमारा एक्स जो है वो बड़ा है, एक्स हमारा क्या है, ग्रेटर है। तो x minus y equal to twenty six, इन दोनों नंबर को घटाने पे हमको मेरा कितना आया 26। तो ये मेरा बना इक्वेशन फर्स्ट। अब आते हैं हम लोग केस सेकंड के ऊपर। केस सेकंड कहता है कि one number is three times the other number. ये जो हमारा जो बड़ा जो नंबर है वो दूसरे का थ्री टाइम्स है। तो सिर्फ हम लोगों ने बड़ा मान लिया है पहले से, हम लोगों ने बड़ा माना हुआ है नंबर एक्स को। तो एक हमारा एक्स है और एक हमारा वाई।
दोनों को अगर हम इक्वेट करना चाहें तो हम लोगों ने माना है कि एक्स हमारा बड़ा है और क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक्स कितना बड़ा है, एक्स थ्री टाइम्स बड़ा है, एक्स हमारा थ्री टाइम्स ग्रेटर है। जब ये थ्री टाइम्स ग्रेटर है तो हम लोग थ्री से मल्टीप्लाई अगर हम लोग वाई में कर देते हैं, अगर हम लोगों ने थ्री से मल्टीप्लाई वाई में किया, अब जाके एक्स और थ्री वाई ये दोनों आपस में बराबर हो गए। ये थ्री टाइम्स पहले से था, तीन से गुना हम लोगों ने वाई में कर दिया, अब ये दोनों नंबर क्या हो गए, इक्वल। इसको इक्वेशन के फॉर्म में लिखने के लिए इसको हम लिख सकते हैं एक्स माइनस थ्री वाई, इधर तो कुछ बचा नहीं, जीरो, ये मेरा बना इक्वेशन सेकेंड। अब बारी आती है इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके एक्स और वाई का वैल्यू निकालने के लिए, ताकि हम क्या कर सके, अपना नंबर को फाइंड कर सके। और इन इक्वेशन को सॉल्व करने का हम लोगों ने तरीका सीख चुका है, हमारा जो मन करेगा हम उस तरीके से इसको क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। तो अगर हम इसको एलिमिनेशन में से लगाते हैं तो याद रखिएगा, अगर वर्ड प्रॉब्लम के क्वेश्चन आते हैं तो हम कोशिश करेंगे उसको एलिमिनेशन से ही सॉल्व करें, उससे समय का भी बचत होता है और जल्दी भी बनता है और आसान भी है। तो वहाँ पे हमने बताया था कि हम सबसे पहले जब वेरिएबल का कोएफिशिएंट को बराबर करते हैं, और अगर हम x को देखें तो x का कोएफिशिएंट वन, यहाँ भी x का कोएफिशिएंट वन, तो ये मेरा पहले से ही बराबर है, तो इसको हमको बराबर करने की कोई आवश्यकता नहीं है। सीधा हम लोग जोड़ेंगे या फिर घटाएंगे, चाहे तो हम लोग प्लस करेंगे या फिर माइनस करेंगे। हमने वहां भी बताया था कि प्लस कब करते हैं, माइनस कब करते हैं। अगर सिंबल सेम रहता है दोनों प्लस में तो हम लोग क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, और अगर दोनों माइनस में रहे तो हम भी हम लोग क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं। पर अगर अपोजिट सिंबल आ जाए, अपोजिट रहे, अपोजिट होने पर हम लोग क्या करते हैं, प्लस करते हैं। सेम होने पर माइनस, अपोजिट होने पर प्लस। तो यहाँ पे x plus में, यहाँ भी x plus में, तो हम लोग इसको क्या करने वाले हैं, सब्ट्रैक्ट करने वाले हैं। By elimination method, by elimination method equation first subtracted from equation second. ये हमारा रफ वर्क था। इक्वेशन फर्स्ट को हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं इक्वेशन सेकंड से। आप टू से वन करें या फिर वन से टू करें, उसे कोई दिक्कत नहीं है। हमारा इक्वेशन जो टू जो है x minus three y is equal to zero, और इक्वेशन फर्स्ट हमारा है x minus y is equal to twenty six. अगर इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सिंबल हम लोग चेंज करते हैं। सिंबल क्या करते हैं, चेंज करते हैं। एक्स हमारा एलिमिनेट हो जाएगा, एक्स हमारा क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, और यहाँ पे minus three y plus y minus two y is equal to minus twenty six, ये माइनस कटेगा और टू से थर्टीन बार में, इसका मतलब y is equal to thirteen, y हमारा थर्टीन आया। इसके बाद हम लोग जानते हैं क्या किया जाता है, एक वेरिएबल के वैल्यू को दूसरे में पुट किया जाता है, दूसरे इक्वेशन में। Putting, putting the value of, putting the value of y in first. Y का वैल्यू हम लोग इक्वेशन फ़र्स्ट में रख रहे हैं। इक्वेशन फ़र्स्ट हमारा है x minus y is equal to twenty six, x minus thirteen is equal to twenty six, x is equal to twenty six plus thirteen, x is equal to thirty nine. तो हम लोगों ने देखा कि इसको हम कैसे एलिमिनेशन मेथड से x और y का वैल्यू निकाला है। हेंस हम लोग जब आंसर लिखना होगा, हेंस वी फाइंड या फिर we got first number, first number is, हम फ़र्स्ट नंबर हम लोगों ने x माना था तो thirty nine and second, second number is thirteen. ये हमारा आंसर हुआ। ठीक है, तो हम लोग देखा पहले क्वेश्चन को कि जब दो नंबर, दो एक क्वेश्चन का डिफरेंस दिया हुआ है तो हम लोग कैसे क्वेश्चन नंबर को लेट करेंगे और उसको फाइंड आउट करें। ध्यान दीजिए, ये क्वेश्चन एनसीईआरटी का है और एनसीईआरटी का क्वेश्चन अपने आप में कंसेप्ट होता है। अगर आप दूसरे किताब में देखेंगे तो आपको इसी टाइप के ऊपर ढेर सारे क्वेश्चन मिलेंगे। तो क्वेश्चन को एक बार अच्छे से समझ लीजिएगा, उसके बाद आप दूसरे बुक से क्वेश्चन बना सकते हैं।